नमस्कार मैं हूँ निश्या पाठक और आप देख रहे हैं पंजाबकेस्री.com इस साल का पहला सूर ग्रहन आठ अपरेल को लगेगा अब आप सोच रहे होंगे कि यह ग्रहन कहां दिखेगा तो आपको बता दें कि यह ग्रहन अमेरिका के इलाकों में दिखाई देगा भारत म तो यह ग्रहन आपको देखने को नहीं मिलेगा लेकिन इस ग्रहन की वजए से कई परिशानियों का सामना आपको जरूर करना पड़ सकता है आपको आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं तो पूर्ण सूर ग्रहन तब होता है चब चंद्रमा पृत्वी और सूर के बीच से गुजरता है और सूर के चेहरे को पूरी तरह से ढख देता है जिससे आकाश में अंधेरा चा जाता है पूर्ण ग्रहन को लेकर कई बाते सामने आ रही है नासा और कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक इस ग्रहन के लिए कई वार्निंग जारी की गई हैं वैग्यानिकों के म नहीं होते हैं बलकि ग्रहन के आगे पीछे वाले घंटों में हाथसों की संभावना जादा होती है ग्रहन के दौरा नेट्वर्ट की समस्या का सामना भी करना पड़ सकता है रिपोर्ट्स के मुताबिक इस ग्रहन को एक साथ लाखों लोग लाइव देख सकेंगे जिसकी व पड़े हिस्सों में एडवाइजरी जारी की गई है नासा की रिपोर्ट के मुताबिक ये ग्रहन टैकसास ओकलाहोमा आरकंसस मिसोरी इलिनॉइस केंट की इंडियाना ओहियो पैनिसिल्वानिया न्यू यॉक वर्मोंट और न्यू हैमसायर में दिखाई देगा हालां कि ना नासा की ओफिशल वेबसाइट पर लाइव स्ट्रीम देख सकते हैं नासा भारतिय समयानुसार रात साड़े दस से देड़ बजे तक पूर्न सूर ग्रहन की लाइव स्ट्रीमिंग करेगा अगर आप इस एतेहासिक मंजर को अपनी आखों से लाइव देखना चाहते हैं तो अगर आप कहीं और भी इसकी लाइव स्ट्रीमिंग देखना चाहते हैं तो दूसरी वेबसाइट पर भी विजिट कर सकते हैं आईए ये भी जान लेते हैं कि आखे सूर ग्रहन होता क्या है आसान भाशा में समझे तो जब सूर्य और प्रत्वी के बीच में चंद्रमा आ ज जिसके कारण कुछ समय के लिए प्रत्वी के कुछ हिस्से पर दिन में भी अंधेरा दिखाई देने लगता है बैग्यानिकों के मुताबिक सूर्य चंद्रमा और प्रत्वी जब एक सीधी देखा में आ जाते हैं तब सूर्य ग्रहन लगता है इस कवर में फिलाल इतना ही ट